हेलो स्टूडेंट्स, हमारे यूट्यूब की चैनल पर आपका एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं क्लास ट्वेल्व का फिजिक्स पार्ट सेकंड, और हम लोग पढ़ रहे हैं wave optics. क्या पढ़ रहे हैं? Wave optics. रे ऑप्टिक्स हमने ख़त्म कर चुका है, हम लोग पढ़ रहे हैं wave optics. और हमको पता है कि आपको wave optics में काफ़ी इंटरेस्ट आ रहा होगा। और जस्ट इसके पिछले वाले लेक्चर में हमने देखा था proof for law of reflection. अभी हवाला कौन सा है? Law of reflection based on Huygens wave theory या Huygens प्रिंसिपल। Huygens बोलो, Huygens बोलो, तमाम मतलब, मतलब कि अब जो भी है Huygens बोलते हैं किताब वाले, हम भी Huygens ही बोलते हैं। अब देखो, अब हमको देखना है कि इस वेव थियरी पर प्रकाश का अपवर्तन कैसे प्रूफ होता है रे वाली थियरी को लेकर के। तो आपको मैंने बताया था ना, अगर आपने पिछला लेक्चर नहीं देख के आया हो तो अवश्य देख के आ जाओ, वहाँ पे बहुत सारी बातें क्लियरिटी में बताई गई हैं। अब वो बातें यहाँ पे करेंगे तो फिर दिक्कत होगी ना, टाइम लगेगा ना, तो टाइम आपके पास भी कम है, मेरे पास भी कम है, तो उसके मतलब कि उसके लिए आपको पिछला यानी कि प्रीवियस वीडियो देख के आना पड़ेगा। तो इसको स्टार्ट करते हैं। लिखा है नोट में लिखा है wave front is always perpendicular to direction of rays. जो wavefront होता है, तरंगाग्र जो होता है, रे के डायरेक्शन के हमेशा क्या होता है? परपेंडिकुलर होता है जी। क्लियर? ओके, इधर देखो तो अच्छा, मान लिया हमारे पास एक कोई सरफेस है ट्रांसपेरेंट। अब अपवर्तन प्रूव करने जा रहे हो ना, पॉलिशदार थोड़ी लेंगे, पॉलिश नहीं लेंगे, बिना पॉलिश का, विदाउट पॉलिश। एक कोई सरफेस है, ठीक है, चलो इसको मान लो मीडियम वन है। अब यहाँ पे चेंज होगा ना, यह मीडियम मान लो वन, यह मान लो क्या है मीडियम टू है। अगर ये मीडियम वन है, मीडियम टू है तो कोई बात नहीं, दो मीडियम पे आई। मान लो वेव की जो स्पीड है, speed of wave, speed of wave, इसे मान लो we one है। अब जब आपका मीडियम चेंज होगा तो वेव का स्पीड भी क्या होगा, चेंज होगा। तो यहाँ पे मान लो स्पीड ऑफ वेव, ये सब आपको लिखना पड़ेगा, मैं तो खाली मेंशन करता हूँ ना। इस स्पीड ऑफ वेव मैंने यहाँ पे क्या मान लिया, ये we to है। ओके, समझ आया ना? ये सब आपको लिखना पड़ेगा। माना हमारे पास एक मतलब कि सरफेस है विदाउट पॉलिश, उसमें मीडियम ऊपर मतलब मीडियम फर्स्ट ऊपर है, नीचे क्या है मीडियम टू है, मीडियम फर्स्ट में मतलब कि वेव की स्पीड वी वन है, मीडियम टू में वेव की स्पीड we to है। चलो मान लेते हैं कि जो मीडियम वन है ना वो रेयरर है और जो मीडियम टू है ना वो मान लेते हैं डेंसर है। रेयरर है क्या है, डेंसर है। ओके, मतलब कि ये विरल और सघन है, यहाँ पे यानी कि स्पीड ज़्यादा होगी और डेंसर में स्पीड क्या होगी, कम होगी। थोड़ी मोड़ी बातें तो आपको पता होनी चाहिए ना। तो यहाँ पे स्पीड क्या होगी, वेव की ज़्यादा होगी, यहाँ पे क्या होगी, कम होगी। कोई बात नहीं, प्रूफ हो जाएगा, इतने प्रूफ हो जाएगा जी। यहाँ देखो जरा, यहाँ पे माना माना क्या माना, ए माना, ए कोई रे आ रही, इंसिडेंट रे, दो के लेके चलना है, दो गो के गो, द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत ये सब है। ए माना, क्या माना, ऐसे माना, ऐसे माना, पूरा मिला लो, डाट डाट देना बहुत जरूरी थोड़े है, हम ऐसा नहीं मानता जी। हाँ देखो, ये इसे बोलते हैं इंसिडेंट वेव से बोलो या इंसिडेंट रे बोलो, इंसिडेंट रेज हैं सब नहीं। अच्छा, किसी टाइम टी बराबर जीरो पर, किसी टाइम टी बराबर जीरो पर हमको बताओ वेवलेट कैसा बन, सॉरी wavefront कैसा बनेगा। wavefront आप जानते हो wave front is always perpendicular to direction of rays, रे के डायरेक्शन के हमेशा परपेंडिकुलर होता है wavefront, यानी कि ऐसे होगा जी, कुछ ऐसे टी बराबर जीरो पर ए wavefront कुछ ऐसा होगा ना। ये हमारा मान लो ए बी है, यह क्या है, ए बी है, यानी कि इंसिडेंट वाले बनाना इंसिडेंट wavefront, हम बोलेंगे A B is incident wave front. चलिए अच्छा, अच्छा एक बात थोड़ा ध्यान देना, अगर यह, यह जो वेव है वी वन में जितना तेज चल रहा है क्या we to में उतना तेज चलेगा ना, सघन में आ गया ना, डेंसर में आ गया, और डेंसर में चलने में दिक्कत होगी। यहाँ पे घना सघन माध्यम है ना, सघन माध्यम में अगर दौड़ लगाना हो विरल की अपेक्षा तो थोड़ा टाइम लगेगा ना, यानी कि स्पीड ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। समझना बहुत आसान है, कुछ है ही ना, मैं तो दो मिनट में प्रूव कर दूंगा, पर थोड़ा मोड़ा लैंग्वेज बोलने में थोड़ा टाइम लगता है, और कुछ है नहीं। मैंने क्या लिया, दो इंसिडेंट रे लिया, ऐसे गिराया इन पे, और मैंने एक टी बराबर मतलब टाइम टी बराबर जीरो पर माना, तो मैंने बोला ये एक wavefront ए बी बनाया, इसे बोलते हैं इंसिडेंट wavefront बोलते हैं जी, आपतित तरंगाग्र बोलते हैं जी। ओके चलो अच्छा, अच्छा मान लो मैंने पूछा टी बराबर टी पर, कुछ टाइम भी था, टी बराबर टी हुआ होगा ना, कुछ टाइम भी था तो टी बराबर क्या हुआ होगा, टी हुआ होगा, और उतने दूर में यानी कि यहाँ पे यहीं भी, यहाँ भी टी बराबर जीरो था, टी बराबर टी तक आने में इसने कितना दूरी चला होगा हमको ये बताओ जरा। वी टी कितना चला होगा बेटा, वी टी चला होगा। सर वी टी, अरे भाई speed multiplied by time is equal to distance नहीं होता है क्या? तो ये कितना हो जाएगा वी टी। और एक बात क्या हो रहा है, जितना ये चलेगा उतना ये अभी चलेगा क्या आपकी बार? यहाँ पे वी टी ना लिख के हमको लिखना पड़ेगा वी वन टी। क्या लिखना पड़ेगा, वी वन टी। क्या है कि स्पीड अलग अलग होगी ना, सघन है अपना बहुत तेज चल रहा है, सब खाली खाली पाया है तो चलेगा ही, तो चलिए इतना वी वन टी चले, ज़्यादा चलेगा। यहाँ पे अब देखो, यहाँ पे तो अब ये पहले ही मीडियम में है ना, ये वाला जो किरण है अभी पहले ही मीडियम में है तो लंबा दूरी चल लेगा टी बराबर टी तक, लेकिन जो है टी बराबर जीरो के बाद आए टी तक, ये तो आ गए सघन वाले में, इनकी दूरी इसके अपेक्षा थोड़ी मोड़ी कम होगी, थोड़ी मोड़ी कम होगी नहीं। ये देखो जरा, आप जानते हो जो wavefront होता है उस पर स्थित प्रत्येक बिंदु अगले वाले wavefront का निर्माण करता है। यहाँ पे wavelets बनेगा और wavelets जितना तेज चलता है उतना तेज वेव चलता है। तो टी बराबर टी तक wavelets यहाँ तक चले होंगे, यहाँ तक वेव चला होगा, लेकिन बेटा उसी टाइम में टी बराबर जीरो से अभी यहाँ इस वाले माध्यम में इनको चलना पड़ेगा, इनकी दूरी ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। एक बात मानो जरा, देखो wavefront तो पता नहीं कहाँ कहाँ हर जगह wavefront बन सकता है, लेकिन हमको जो इंपॉर्टेंट है वही wavefront हम लेंगे। wavefront हमको बनाना है ना, अगला wavefront बनाना है ना, ये हमको मिल गया है, अगला wavefront हमको बनाना है ना, अगला wavefront चलो देखो, अच्छा पहले यहाँ पे एक आप कंपास रखोगे, यहाँ से यहाँ तक एक चांप लगाओगे ऐसे, है ना, कि wavelets ऐसे आए होंगे। चलो अच्छा, अच्छा आप जानते हो कि इसकी अपेक्षा दूरी कम चला होगा क्योंकि सघन में आगे तुरंत सघन में घुस गया, अभी तो विरल में ही थे, यानी कि रेयरर में ही थे, तो दूरी लंबा चल रही है। लेकिन बेटा अब यहाँ पे we to थोड़ा कम है ना, सघन में वेव की स्पीड थोड़ी कम हो जाती है, तो ये यहाँ ना जा करके यहीं तक आए, यहीं तक आए, यहीं तक क्या हुए आए। समझे हमारी बात को ना? स्पीड कम होने के नाते यहीं तक आएंगे ना। और हाँ इसका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा V two T, V two T हो जाएगा। टाइम टी कांस्टेंट है, we to constant है, आप चाप यहीं कहीं लगा लोगे, अपना कम चलेगा, उनसे थोड़ा मोड़ा कम ही बनाओगे। देखो फिगर बनाने का अपना तरीका है, सोच के बनाना होता है। यहाँ पे जब तक माइंड नहीं लगाओगे ना फिगर नहीं बना पाओगे। तो सोच लिया वी, वी देखो V two भी कांस्टेंट, टी भी कांस्टेंट, कुछ टाइम लगा होगा, we to कुछ कम इनसे रहा होगा तो इतना बना होगा नहीं। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे एक बार सोचो जरा, ऐसे wavefront नहीं बनता। बच्चे करते क्या है, तुरंत wavefront यहीं पे बना देते हैं, ये wavefront ऐसे नहीं बनता जी।
ये वाली दूरी ऐसे खचाक ऐसा बनाओ कि मानो कुछ लगे कुछ बन रहा है। ये वाला wavefront ना कुछ ऐसे बनेगा, मिलाएंगे नहीं अभी बेटा, गड़बड़ हो जाएगा, मिला दोगे तो, मिला दोगे ना तो कुछ गड़बड़ हो जाएगा। ऐसे चाप मान लो काट लिया, तुरंत मिला, सीधे नहीं भाग आएगा, कहाँ मुड़ा। अब देखो, अब यहाँ पे हमने wavefront का निर्माण कर दिया ऐसे ए, ये हमको जब चाप मिल गया तो हमने कहा कि अरे ए हमारा क्या है, wavefront है, ये हमारा क्या है, wavefront है। नहीं, अब हमको कुछ ऐसा बनाना है जी कि wavefront आने वाली रे के परपेंडिकुलर हो। ये देखो नियम कानून दे दिए Huygens साहब ने, नियम में बांध दिया है। अब यहाँ पे ऐसा रे बनाओ कि आने वाली रे क्या हो, wavefront के परपेंडिकुलर हो, wavefront के क्या हो, परपेंडिकुलर हो। तो देखो ये तो पहली बात तो ऐसी अपना है, ये ऐसे जा रहा है ना ऐसे, तो ये वाला इसके परपेंडिकुलर क्या होगा, ऐसे निकल जाएगा अपना। ये परपेंडिकुलर देखो इसके परपेंडिकुलर बनना चाहिए। थोड़ा मोड़ा अगर फिगर हमारा मिस करता है तो आप बुरा मत मानिएगा, लेकिन परपेंडिकुलर इसके बनना चाहिए। ए थोड़ी दूरी कम चलानी है ना, कुछ है नहीं, थोड़ी दूरी कम चलानी है, थोड़ी दूरी कम चलानी है। अब इसके परपेंडिकुलर टी बराबर टी था ना, कोई बात नहीं है, इसके परपेंडिकुलर बनाओगे तो ऐसे जाएगा। और यहाँ पे आपको इसके परपेंडिकुलर चाहिए तो इसके परपेंडिकुलर आपको थोड़ा मोड़ा ऐसे जाना पड़ेगा। सोच रहे होगे सर तुम कितना मिटा रहे हो ना, लेकिन बेटा परपेंडिकुलर देना है ना हमको, तो उतना टाइम तो लगेगा ना जी। घबराइए नहीं ना, घबराइएगा मत। देखो सीधे नहीं आया, थोड़ा मोड़ा बेंड करेगा, थोड़ा मोड़ा बेंड करेगा, ध्यान देना, थोड़ा मोड़ा बेंड करेगा। ये थोड़ा मोड़ा ऐसे अगर आ रहा होगा तो ऐसे थोड़ा मोड़ा बेंड किया, थोड़ा मोड़ा बेंड करेगा। आप फिगर बनाए कि लगे हाँ बेंड कर रहा है, ठीक है ना। ये भी जब बनाओगे नाप जोख करके ना तो गलती नहीं बनेगा, ठीक है ना, तो कोई बात नहीं है। ये वाला क्या होगा, इसके परपेंडिकुलर ऐसे अपना बना बना के निकल जाएगा, ए हे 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 ऐसे निकल जाएगा। बेंड नहीं कर रहा क्या, बेंड नहीं कर रहा, शायद कुछ तो है। एक पैरेलल आपको लग रहा है क्या? अगर भाई पैरेलल लग रहा होगा तो मेरे को माफ़ करिएगा, पैरेलल बनेगा नहीं, ये ऐसे कुछ बनेगा तो ऐसे ऐसे थोड़ा अब सही है, सब कुछ सही है, थोड़ा मोड़ा उतना बनता है। आपको क्या बढ़िया से दिख रहा है क्या? हाँ आपको बढ़िया ही दिख रहा है, चलो कोई बात ना है। थोड़ा मोड़ा बेंड करेगा बेटा, थोड़ा मोड़ा बेंड कराइएगा आप, ठीक है ना। जब आप नाप के बनाइएगा ना, अब कि नाप के बनाना क्या, कम तो लेना है इनसे, ले लो के बनाओगे ना ऐसे वाला तो ऐसे कुछ करेगा, थोड़ा मोड़ा बेंड करेगा तो ही परपेंडिकुलर होगा, ठीक है ना। चलो अच्छा, अब यहां से करना क्या है जी सर, बोलो यहां से करना क्या है, पूछो क्या करना है तो मैं बताता हूं क्या करना है। यहां से ये वाला आपको ना इसे बोलते हैं रिफ्लेक्टेड wavefront, इसे मान लो सी डी है, यहां पे लिखो C D is refracted wavefront, जो सीडी है ना वह रिफ्रैक्टेड wavefront है, ठीक है ना। कोई दिक्कत यहाँ तक भाई? कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अच्छा, अब आप जानते हो यह 90 है, ये अभी क्या है, यह पूरा का पूरा 90 होगा, लेकिन यहाँ पे 90 है, यहाँ ये वाला भी 90 ही है, और यहाँ जो देख रहे हो ना ये अभी क्या है, 90 ही है। wavefront रे के बीच का एंगल 90 डिग्री होता है ना बेटा। अच्छा देखो जरा, इतना फिगर आपको आया ना। चलो यहाँ पे बनाते, जहाँ पे इंसिडेंट रे गिरा है ना वहाँ पे बनाते एक नॉर्मल। यहाँ पे क्या बनाया मैंने, एक नॉर्मल। यहाँ पे मैंने बनाया नॉर्मल। नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल जो आई होता है ना वो क्या होता है, इंसिडेंट एंगल होता है, आपतन कोण होता है। ओके चलिए अच्छा, ये आपतन कोण हो गया। अगर ये आई हो गया तो आई होने के बाद बताओ ये बेटा कितना होगा, ये टोटल 90 है, 90 से अगर आई निकाल दोगे तो 90 माइनस आई होगा, और जब 90 माइनस आई, अब देखो ये टोटल 90 है, 90 में से ये निकालोगे तो यहाँ पे कितना आएगा, आई आएगा। यहाँ पे कितना आएगा जी, आई आएगा, ठीक है ना। यहाँ पे कितना आएगा, आई आएगा। अच्छा एक बात और देखो, यह रिफ्रैक्ट, यह रिफ्रैक्टेड रे है, रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल के बीच का एंगल आर होता है, कितना होता है, आर होता है। यह टोटल 90 है, यह टोटल 90 है, यह टोटल 90, आर निकल जाएगा तो हाई वाला केवल कितना हो जाएगा, 90 डिग्री माइनस आर, और यह तो 90 है ही है। और बेटा अगर यह 90 है, 90 माइनस आर है तो हाई कितना होगा आपका बेटा, कहोगे सर जी आर होगा। क्या होगा, आर होगा। ओके स्टूडेंट, आपका इतना फिगर क्लियर हो गया। अगर ये फिगर क्लियर है तो आगे के क्वेश्चन भी बेहद आसान है, मतलब कि जो भी इसके जो भी आगे थियरी है सब ठीक ठाक है। यहाँ तक आपका सब क्लियर हो गया ना। यहाँ देखो अब ध्यान से, अब ट्रायंगल को बाहर निकालो जरा, तो ए वाला ट्रायंगल, ए वाला ट्रायंगल देखो जरा, ए बी और ये क्या है, डी है, और ये 90 है। थोड़ा बढ़िया बनाओ जी सर जी, कहाँ परेशान करते हो बच्चों को। ए ऐसे बना हुआ है, ठीक है ना। ए है वी वन टी, ए क्या है, वी वन टी है, और ये आई है 90, और 90 के सामने हाइपोटेनियस बनता है जी। अब इसको उल्टा करके निकालेंगे, इसको मैं अच्छा यहाँ निकाल लो, साइन आई बराबर क्या होगा, ए लंब बटे क्या हो जाएगा आपका, ए डी हो जाएगा कर्ण, ठीक है ना। इनको निकालो, ट्रायंगल को उल्टा करके निकालो इनको, ये अभी ऐसे ही निकलेंगे।
ठीक है, उल्टा कर दोगे ना तो ये भी ऐसे निकलेंगे। हालांकि ए वाला हो जाएगा यहाँ पे आर और आई वाला क्या है we to T है, और ये आपका है ए और यह है डी और ये है सी। यहाँ पे साइन are बराबर फिर वही, यह ए तो लंब है ही, ये तो लंब है ही, we to T बटे ए डी हो जाएगा। समीकरण नंबर एक और ये क्या हो जाएगा दो हो जाएगा। यहाँ पे आप बोलोगे एक भागा दो से, एक भागा दो से, तो sine I upon sine R बराबर V one T by A D बटे V two T by A D. A D A D cut गया, टी टी कट गया। यहाँ पे आप क्या पा गए, sine I upon sine R बराबर V one by V two. अरे वाह, क्या मजेदार बात है। Sine I upon sine R बराबर V one by V two हमको मिल गया सर जी, तो बहुत टॉप बात मिला हमको। We one भी कांस्टेंट है, we to भी कांस्टेंट है। We one we to constant होने के नाते अब यहाँ से थोड़ा sine I is equal to sine R बराबर क्या मिलेगा, कांस्टेंट मिलेगा। यही स्नेल साहब का ला था, यही क्या था, स्नेल्स ला था। तो कोई दिक्कत है क्या? फिगर भर अगर बेटा बनाने आपको आ गया ना तो पता नहीं क्या क्या, बस लिखना है बोर्ड एग्जाम में जो भी कर रहे हैं वही यहाँ छाप दो आराम से। ये सब तो मैथमेटिकल है जी, आता है हमको। अब देखो जरा we one बराबर we to हो गया ना। अगर आपने पढ़ रखा है बिल्कुल भी, अगर मान लो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, इसका म्यू टू है, तो आपको याद होगा one mu two, one mu two is equal to mu two by mu one बराबर V one by V two. नहीं, इसको हम लिख सकते हैं sine I upon sine R बराबर mu two by mu one बराबर, मतलब कि refractive index of first due to two. यह भी क्लियर है ना? यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? Sine sine I by sine R मतलब कि एक ला प्रूफ हुआ ना। और आगे इसी में और देख लो कि फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है। आप जानते हो कि लाइट की स्पीड या रे की स्पीड या वेव की स्पीड तो चेंज हो जाती है, बट फ्रीक्वेंसी आपकी चेंज नहीं होती है। उसके लिए आपने पढ़ा होगा कि V one by V two बराबर V one by V two बराबर क्या होगा, लैम्डा बाई लैम्डा टू, तरंग दैर्ध्य है, वेवलेंथ है। इसको ऐसे लिख सकते हो we one बटे लैम्डा वन बराबर we to बटे लैम्डा टू, ठीक है ना। ये हो गया V one by lambda one, वेग बटे तरंग दैर्ध्य हो गया आपकी फ्रीक्वेंसी पहले वाले की बराबर, ये हो गई दूसरे वाले की, यानी कि यह बताता है कि फ्रीक्वेंसी भी चेंज नहीं होती है।
फ्रीक्वेंसी यहाँ से यहाँ की चेंज थोड़ी होगी, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती, स्पीड खाली चेंज हो सकती है बट फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है। और स्पीड चेंज होने के नाते ये बेंड करता है। अब बेटा स्पीड क्यों चेंज होती है, विरल सघन का मैटर है यहाँ पे। तो अगर ये बात आपकी समझ में आ गई है तो प्रूफ कर लोगे ना, एक बार फिर से दिमाग लगा के देख लो। दो रे चलाई, wavefront बनाया, अगला wavefront इसे सहारे से बनाया, मतलब 90 पे गुजारा, थोड़ा मोड़ा बेंड किया, एंगल बनाया, दो रोज निकाला, sine I by sine I by sine R V one V two proof किया, वी वन वी टू से मैंने कहा mu mu two by V one mu one होता है, तो sine I by sine R equal to V mu two upon mu one equal to one mu two लिख दिया। उसके बाद मैंने क्या करा, मैंने जानता हूँ कि V one by V two बराबर lambda one by lambda two होता है, तो लैम्डा वन को यहाँ लाया, लैम्डा टू को वहाँ ले गया जी। तो ये क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी का फार्मूला और कुछ यहाँ नहीं, फ्रीक्वेंसी इक्वल टू क्या वेग अपन तरंग दैर्ध्य यहाँ पे लिखा हुआ है और कुछ ना है। तो इसको भी उन्होंने प्रूव कर दिया, ठीक है। अब एक लाइन मैं लिखता हूँ, थोड़ा जगह निकाल के लिखता हूँ, प्रूफ आप स्क्रीनशॉट ले लो, चाहे कॉपी पे नोट कर लो नोटबुक में, मैं थोड़ा मोड़ा लाइन लिखता हूँ फिर आपको समझाता हूँ, मतलब दूसरा वाला वही तो दिख रहा है जी। देखो आपतित तरंग तरंगाग्र, आपतित तरंगाग्र, अपवर्तित तरंगाग्र और यह जो है, है ना सर ये प्लेन, ये हमारे सब कागज के तल के लंबवत है। सब देखो, सब कागज का तो हमारे बोर्ड के तल, तुम्हारे लिए कागज का तल इधर है, इसके लिए हर बार 90, हर बार 90, हर जगह 90, हर सबके लिए 90 है कि नहीं है। तो यहाँ पे क्या बोलोगे, चूंकि आपतित तरंगाग्र, अपवर्तित तरंगाग्र और ये सरफेस तीनों क्या है हमारे कागज, यानी कि हम बोर्ड बोलेंगे, बोर्ड के तल के लंबवत हैं, अर्थात नॉर्मल इंसिडेंट रे और refracted ray, refracted ray, normal incident ray और रिफ्रैक्टेड तीनों एक ही तल में है। यही तो होता है, आपतित किरण, अपवर्तित किरण, ताप अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं ही ना होता है। आपतित किरण, अपवर्तित किरण, अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं, तो कोई दिक्कत तो है नहीं। अब कुछ लिख रहा हूँ ना मेरे को नहीं, अब आप लिखिएगा। आप पहले क्या लिखोगे, आपतित तरंगाग्र, अपवर्तित तरंगाग्र और ये तल, पारदर्शक तल तीनों एक ही तल में है, वो भी बोर्ड के लंबवत हैं। और यहाँ पे लिखो अर्थात अगर ये एक ही तल में है तो इन्हीं पे क्या बना, इन्हीं पे ना, इन्हीं के बेस ना बना, normal incident ray refracted ray इसी पे बना है ना। अर्थात हम बोलेंगे आपतित किरण, अपवर्तित किरण, अभिलंब तीनों एक ही तल में है, अतः यह स्नेल का दूसरा नियम हो गया, दोनों प्रूफ हो गया ना। कोई दिक्कत अगर आपको हो तो बताइए, और अगर कोई दिक्कत बेटा आपको ना हो तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है ना। अच्छा यहाँ पे थोड़ा बड़ा मिटा के एक लाइन लिखता हूँ मैं, तो थोड़ा इसको देखिएगा, लिख दिया है मैंने। आपतित तरंगाग्र, अपवर्तित तरंगाग्र व पृष्ठ एक ही तल में है, कागज के तल में।
वो भी उसके लंबवत हैं। अतः इन तीनों पर खींचे गए अभिलंब, कागज़ तल नहीं मेरा बोर्ड का तल, आपके लिए कागज़ का तल होगा। अतः इन तीनों पर खींचे गए अभिलंब भी एक ही तल में होंगे, अर्थात आपतित किरण, अपवर्तित किरण व आपतन बिंदु पर अभिलंब, व आपतन बिंदु पर तीनों एक ही तल में, ये अभी एक ही तल में है। देखो आपतित तरंगाग्र अपवर्तित तरंगाग्र तल जब एक लंबवत है कागज़ के तल के, तो बेटा ये अभी तो यह जो है ये अभी उसी तल में न बैठा हुआ है और बा-, बाकी स्पष्ट आपको दिख रहा है। इस प्रकार स्पष्ट है कि Huygen's की द्वितीय तरंगिकाओं के सिद्धांत से अपवर्तन की व्याख्या स्पष्ट होती है, ये आपको लिखना पड़ेगा। और हाँ, कुछ बच्चों के मन में अगर लैम्डा वाली बात चल रही होगी तो देखो मैंने मान लिया कि प्रथम में मान लो लैम्डा है तो we by one, अरे we one T बराबर लैम्डा हो जाएगा। द्वितीय में क्या है, मान लो तरंग दैर्ध्य लैम्डा वन इसमें लैम्डा टू है, तो we to T बराबर क्या हो जाएगा, लैम्डा टू हो जाएगा, भाग दोगे टी से टी कट जाएगा, V one by V two lambda one by lambda two आ जाएगा। वही बात लिखी गई है। अगर आपके मन में संदेह हो तब मैंने सोचा कि आपके मन में संदेह हो सकता है वो, तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, समझ में आया होगा, छोटा मोटा वीडियो, अच्छा वीडियो। तो फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहो, हंसते रहो, ऑल the best.